खबर के साथ haridwar से बड़ी खबर, जहां मां mansa devi और मां chandi devi का रोपवे तीन दिन के लिए बंद कर दिया गया है। तो मरम्मत और रखरखाव के लिए रोपवे बंद हुआ है। मां mansa devi का चार से छह जुलाई तक रोपवे बंद रहेगा। मां chandi devi का भी सात से नौ जुलाई तक रोपवे बंद रहेगा। तो इस दौरान जो मरम्मत का कार्य है वो यहाँ पर किया जाएगा। तो बड़ी तादाद में श्रद्धालु यहाँ पर पहुंच रहे हैं और ऐसे में श्रद्धालुओं की सुरक्षा को देखते हुए अब ये तीन दिन तक जो रोपवे है वो बंद रखा जाएगा, जिसमें मरम्मत और रखरखाव के लिए जो कार्य है वो किया जाएगा इन तीन दिनों में। तो बता दें mansa devi और मां chandi devi का रोपवे तीन दिन के लिए बंद रखा जाएगा। मरम्मत और रखरखाव के लिए रोपवे बंद किया गया है। मां mansa devi की अगर बात करें तो चार से छह जुलाई तक रोपवे यहां पर बंद रहेगा। तो जो श्रद्धालु रोपवे के जरिए मां mansa devi का दर्शन करने पहुंचते हैं तो उनके लिए कहीं ना कहीं ये बड़ी जानकारी है। मां चंडा देवी की अगर chandi devi की बात करें तो यहाँ पर सात से नौ जुलाई तक रोपवे को बंद रखने का यहाँ पर कार्य, इसमें मरम्मत और रखरखाव का जो कार्य है वो यहाँ पर किया जाएगा। तो haridwar से बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। तो ये श्रद्धालु के लिए बड़ी और अहम जानकारी है। मां mansa devi और मां chandi devi का दर्शन कर रहे श्रद्धालु से जुड़ी ये बड़ी खबर। रोपवे तीन दिन के लिए यहाँ पर बंद रहेगा। इस दौरान मरम्मत और रखरखाव के लिए रोपवे बंद रखा जाएगा। तो बता दें कि सुरक्षा यहाँ पर सुरक्षा के मद्देनजर ये बड़ा फैसला यहाँ पर, और इस दौरान जो मरम्मत कार्य है, रखरखाव का कार्य है वो यहाँ पर किया जाएगा, ताकि जो श्रद्धालु यहाँ दर्शन के लिए पहुंचते हैं उन्हें किसी भी तरह की दिक्कत और किसी भी तरह का वो हादसे का शिकार ना हो। तो रखा रखरखाव और मरम्मत के लिए तीन दिन का बंद रखने का फैसला यहाँ पर। तो मां mansa devi का जो रोपवे है वो चार से छह जुलाई तक बंद रहेगा। मां chandi devi के रोपवे की बात करें तो सात से नौ जुलाई तक इस रोपवे को बंद रखा जाएगा। और चलिए अब चमोली से बड़ी खबर, जहां हाईवे पर कार के ऊपर गिरी चट्टान, कार सवार महिला और युवक की मौत। कर्णप्रयाग ग्वालदम हाईवे पर हादसा हुआ है। कर्णप्रयाग से नारायण बगड़ जा रही थी कार, इसी दौरान हादसा घटा। तो हादसे में कार सवार महिला और युवक की मौत की खबर। मौके पर पहुंची पुलिस ने रेस्क्यू किया। रेस्क्यू के दौरान की तस्वीर आप देख रहे हैं। इस दौरान लंबा जाम भी यहां पर देखा गया हादसे के चलते। तो चमोली से ये तस्वीर एक्सक्लूसिव तस्वीरों के जरिए हाईवे पर कार और ऊपर जो चट्टान गिरने से यह हादसा हुआ है, जिसमें एक महिला की मौत की खबर। तो कर्णप्रयाग से नारायण बगड़ जा रही थी ये कार, इसी दौरान यह हादसा। तो चमोली में कर्णप्रयाग ग्वालदम नेशनल हाईवे पर बगोली के पास चलती कार पर चट्टान गिर गई, जिसकी एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। दो तस्वीरों के जरिए पूरे हालातों को हम बयां कर रहे हैं। तो घटना की सूचना पर स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची, रेस्क्यू यहां पर किया गया। हादसे में कार सवार महिला और पुरुष की मौत हो गई। तो वही कार सवार थराली कुलसारी के बताए जा रहे हैं, जो कि कर्णप्रयाग से नारायण बगड़ की तरफ जा रहे थे। इसी दौरान उनकी कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई, क्योंकि लगातार पहाड़ों पर बारिश का दौर चल रहा है। मानसूनी दस्तक यहां पर जिस तरह से हुई है उसके बाद से लगातार लैंडस्लाइड की खबरें सामने आ रही हैं और यहां पर भी उसी का कहर बरपा है। कार पर अचानक यहां पर चट्टान का एक हिस्सा गिरा, जिसके चलते ये हादसा हुआ है। तो कर्णप्रयाग गुलदाम का ये हादसे हाईवे की तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर। तो हादसे के बाद किस तरह का आलम, पहली तस्वीर में आप रेस्क्यू के दौरान की तस्वीर देख रहे हैं, दूसरी तस्वीर ये हादसे के बाद किस तरह से मौके पर हड़कंप, भारी, भारी भीड़ जो है वो यहाँ पर नजर आ रही। तो हाईवे पर चलती कार के ऊपर ये चट्टान गिरी, जिसके चलते हादसा हुआ। तो कर्णप्रयाग ग्वालदम हाईवे की ये दो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर, जिसमें महिला सब और युवक की मौत हुई है जो इस कार में सवार थे। और इस बीच एक और बड़ी खबर, बद्रीनाथ हाईवे खोला गया। बारिश के चलते बंद हुआ था हाईवे और अब इस हाईवे को खोल दिया गया है। राजमार्ग के दोनों तरफ फंसे सैकड़ों वाहन, तो तीर्थ यात्रियों को इस दौरान भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। सिरोबगड़ के पास ये बद्रीनाथ हाईवे बंद था, लेकिन अब इसको खोल दिया गया है। तो सिरोबगड़ के पास बंद बद्रीनाथ हाईवे को अब खोल दिया गया है। आपको बता दें कि मूसलाधार बारिश की वजह से बद्रीनाथ हाईवे को बंद किया गया था। हाईवे के दोनों तरफ सैकड़ों वाहन यहां पर फंसते नजर आए, तो वही यात्रियों को भारी मुसीबतों का इस दौरान सामना करना पड़ रहा था। काफी देर तक मशक्कत यहां पर की गई और मशक्कत के बाद यातायात को सामान्य रूप से एक बार फिर से चालू कर दिया गया है। एक्सक्लूसिव तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं। और इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं, जहां गंगा में डूब रहे युवक को जल पुलिस ने बचाया। तो विश्वकर्मा घाट पर तेज बहाव की वजह से यह हादसा, जल पुलिस सी पी यू जवानों ने बड़ी बहादुरी यहां पर दिखाई है। तो तस्वीर भी आपको हम दिखाएंगे कि किस तरह से इस डूबते युवक को यहां पर जल पुलिस की तरफ से बचाया गया। तो बड़ी जानकारी, गंगा में डूब रहे युवक को जल पुलिस ने बचाया है, जिसकी तस्वीर भी आपके टीवी स्क्रीन पर। तो किस तरह से बहादुरी का ये परिणाम दो तस्वीरों के जरिए आप देख सकते हैं। विश्वकर विश्वकर्मा घाट की ये तस्वीर, जहां तेज बहाव में ये युवक बहता चला गया, जिसके बाद से ये हादसा। तो जल पुलिस सी पी यू जवानों ने किस तरह से बहादुरी दिखाई, इसकी बानगी दिखाती दो तस्वीरें। तो haridwar में एक बार फिर जल पुलिस के जवान देवदूत बने हैं। दरअसल विश्वकर्मा घाट पर गंगा स्नान के दौरान अचानक तेज बहाव में एक युवक डूबने लगा और उसके बाद तुरंत जल पुलिस के जवानों ने नदी में कूदकर युवक को डूबने से बचा लिया। तो युवक हरियाणा का रहने वाला बताया जा रहा है।
नहाते हुए एक युवक बह गया, लेकिन चांस अच्छा था कि प्रेमनगर आश्रम पहुंचते पहुंचते वो जंजीर को पकड़ लिया और इसी बीच हमारे जल पुलिस और सी पी यू को इसकी सूचना मिली। मौके पे तत्काल एक्शन लेते हुए सी पी यू और जल पुलिस वाले मौके पे पहुंचे और उस युवक को बचाया गया।
और अब नैनीताल से बड़ी खबर, बाइक फिसलने युवक की मौत। तो बता दें कि हादसे का सी सी टी वी फुटेज सामने आया। तो सी सी टी वी फुटेज में फिसलती दिख रही है बाइक। परिजनों ने हत्या की आशंका यहां पर जताई है। नैनीताल से बड़ी जानकारी, जहां बाइक फिसलने के चलते ये हादसा जिसमें युवक की मौत हो गई और ये पूरी घटना वहां लगे सी सी टी वी में कैद हो गई। देखिए तस्वीर भी सामने आई है कि किस तरह से युवक की बाइक फिसलने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। वहीं परिजनों की बात करें तो हत्या की साजिश यहाँ पर करार दिया जा रहा है। तो ये देखिए एक बाइक आती है, तेज रफ्तार बाइक का जैसे इस रोड पर पहुंचती है तो किस तरह से उसकी बाइक स्किड हो जाती है और इस बाइक के फिसलने से मौके पर ही युवक की मौत। तो जिसका शनिवार को सी सी टी वी फुटेज सामने आया है, जो आप अपने टी वी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो वीडियो में युवक की बाइक बारिश के पानी में फिसलती साफ तौर पर देखी जा सकती है। तो परिजनों ने हालांकि इस हादसे में हादसा ना मानते हुए इसे पुलिस से हत्या की आशंका जाहिर की थी, जिस पर पुलिस की भी जांच जारी है। तो उत्तराखंड में आफत की बारिश से हाल बेहाल है और यही नहीं, देहरादून समेत प्रदेश के कई जिलों में पुलिस ने भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। और अब इसकी पांच तस्वीरें भी आपके टी वी स्क्रीन पर हम दिखा रहे हैं। पहाड़ पर बारिश का सितम किस तरह से चल रहा है वो आप पांच तस्वीरों के जरिए देख रहे हैं। तो मौसम विभाग ने छह जुलाई तक प्रदेश में भारी बारिश को लेकर चेतावनी जारी की है। वहीं रुद्रप्रयाग में भारी बारिश के चलते बद्रीनाथ राजमार्ग बंद हो गया, जिससे चमोली से रुद्रप्रयाग के बीच जरूरी सामानों की आपूर्ति भी बाधित हो गई। यही नहीं, बद्रीनाथ और केदारनाथ जाने वाले तीर्थयात्रियों को भी काफी जो है मुश्किलों का सामना यहां पर करना पड़ रहा है। वहीं शनिवार को तेज बारिश के चलते देहरादून के रायपुर इलाके में जल जमाव की स्थिति यहां पर, जिसमें आप देख रहे हैं किस तरह से जल भराव यहां पर हो रहा है। वहीं जगह जगह जल भराव और नदियों के जलस्तर बढ़ने के बाद आला अधिकारी एक्शन में है। तो देहरादून में ए डी एम के के मिश्रा ने नदियों के किनारे बसे गांवों और रैन बसेरों का निरीक्षण किया। इस बीच हल्द्वानी में बारिश के चलते जलभराव से लोगों का हाल बेहाल है। तो लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी किस तरह से प्रभावित हो रही है लगातार हो रही बारिश के चलते, वो आप पांच तस्वीरों के जरिए देख रहे हैं। और अब देहरादून से बड़ी खबर, जहां नया हेलीकॉप्टर लेगी धामी सरकार। तो बीस साल पुराना हो चुका हेलीकॉप्टर, सरकार एक साथ दो विकल्पों पर काम कर रही है। नई हेलीकॉप्टर खरीद की प्रक्रिया शुरू होगी, लीज पर हेलीकॉप्टर लेने का भी टेंडर जारी करेगी सरकार। तो बड़ी जानकारी, उत्तराखंड सरकार का हेलीकॉप्टर करीब बीस साल पुराना हो गया, जिसके चलते अब प्रदेश सरकार नया हेलीकॉप्टर लेने की तैयारी में है। तो सरकार नया हेलीकॉप्टर लीज पर लेना चाह